सिर्फ कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन द्वारा जो है नौटंकी किया जाता है और जो है ढोंग रचा जाता है। इसलिए जो है अपराधियों के मन जो है बुलंद हो जाते हैं।
है कि बिहार ऊँचे
और जैसे राज्य में अभी बदलते बिहार में अपराधी पकड़े नहीं जाते हैं। मुझे तो यही पता है, चूँकि मैं बहुत सारा कवरेज किया हूँ, अपराधी बहुत कम पकड़े।
वानी अपने हाथ से पिलाए थे कि नहीं?
नहीं कुछ नहीं सवेरे नहा धो के पत्नी हाथ से बीबी दिया था खाने के लिए।
कुछ नहीं। अच्छा।
मेरा बहू था ना वो दिया था थोड़ा सा खाया था। बस वही खा के दुकान में था।
अच्छा चाची।
जान की बदला जान चाहिए जान लेना चाहिए। किसी का संपत्ति लिए तो पैसा लेकर के किसी को हड़पे तो नहीं थे। वो कह रही घर में घुसा कर मारा है।
जैसा मेरा बेटा गया वैसा फांसी उतना होना चाहिए। एक ठो बेटा था मेरा एक ठो बहन बेटा था एक ठो इतना बच्चा है एक ठो बच्चा।
हाँ? दिन देखाड़।
दोस्तों नमस्कार। अभी मैं अररिया जिला के कुर्साकांटा प्रखंड में हूँ और मैं आपको बता दूँ कुर्साकांटा प्रखंड के जो है यह रजोला चौक पर इस वक्त मैं मौजूद हूँ। संध्या का समय है ये और लगभग अभी जो है आठ बजने जा रहे हैं। आप यह महसूस कर रहे होंगे कि पत्रकार इस वक्त कवरेज क्यों कर रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आए दिन आजकल जो है घटना करना, घटना को जो है अंजाम देना, किसी को गोली मार देना, किसी के गले को रेत देना और किसी की जो है हत्या कर देना, ये बिल्कुल आम सी बात हो, नॉर्मल सी जो है बात हो चुकी है। आप लगातार जो है आए दिन देखते होंगे कहीं किसी को गोली मार दिया, किसी का जो है गला को जो है जानवर के तरह हलाल कर दिया, कहीं कोई जो है इस पर कार्रवाई नहीं होती है। सिर्फ कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन द्वारा जो है नौटंकी किया जाता है और जो है ढोंग रचा जाता है। इसलिए जो है अपराधियों के मन जो है बुलंद हो जाते हैं और ऊंचे हो जाते हैं। इसी प्रकार जो है आए दिन ऐसी घटनाओं को जो है अंजाम दे, दे देते हैं। फिलहाल मैं खबर की बात करूं तो आज जो है इसी रजोला चौक पर एक हृदय विदारक घटना सामने आया। यकीनन उस घटना को आप सुनेंगे तो शायद से शायद पैर के नीचे से कहीं ना कहीं आपकी जमीन निकल जाएगी। एक खाद दुकानदार है, बिजनेस है, कर, बिजनेस करता है, जिनका दुकान जो है आप तस्वीर में देख सकते हैं, यही वो दुकान है, दिखाइए इधर, यही वो दुकान है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसी दुकान में एक संपत नामक व्यक्ति जो है सामान को बेच रहा था, खाद को बेच रहा था। एक गुंडा, एक अपराधी आता है, सामान मांगने के बहाने से आता है और जो ही वो सामान देने के लिए आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल उसी क्रम में जो है यहाँ पर उनकी गोली दाग दी जाती है। अब बताइए, सरेआम इस प्रकार से, जबकि चौराहा है ये, ये चौराहा है, यहाँ आपको एनी टाइम जो है यहाँ आपको 25 से 30 लोग, उससे भी अधिकतम लोग यहाँ मिल जाएंगे। और ये समय जो है लगभग मुझे पता चला है 10 बजे का है, 11 बजे का है, 11 बजे का यह घटना है। और 11 बजे दिन में अपराधियों का जो है देख लीजिए कि किस प्रकार से मनोबल आला मकाम पर है, बुलंदियों पर है कि जो है दिन के 11 बजे आकर किसी को भी गोली से जो है भून देते हैं और उनको जो है उनकी अंतिम सांस तक छीन लेते हैं, उनको इस दुनिया से हमेशा के लिए रुखसत और परवाज कर देते हैं। यही वह दुकान है, यहीं पर जो है संपत जी को जो है गोली से अपराधियों ने मार दिया और गोली मारकर दुर्भाग्य की बात है कि वो फरार हो गए, पकड़ में फिलहाल नहीं आए हैं। शायद मुझे लगता है कि बिहार जैसे राज्य में अभी बदलते बिहार में अपराधी पकड़े नहीं जाते हैं। मुझे तो यही पता है, चूँकि मैं बहुत सारा कवरेज किया हूँ, अपराधी बहुत कम पकड़े जाते हैं। लोग हैं, इकट्ठा है, लोग कहीं ना कहीं लोग गम में हैं, दुख में हैं, सबकी आंखें नम है। क्यों कि जो है एक बिजनेसमैन को चूँकि उनकी उनका कसूर क्या था, क्या आपसी रंजिश थी, ये तो मैं नहीं बता पाऊंगा, लेकिन फिलहाल जो है यहाँ पर 11 बजे दिन में गोली मारकर जो है उनको ईश्वर के पास भेज दिया। आइए कुछ लोगों से मैं जानने का प्रयास करता हूँ कि आखिर घटना कैसे हुआ, किन्होंने इस घटना को अंजाम दिया है, किस पर है संदेह, ये हम जानने का प्रयास करते हैं। यहाँ बहुत सारे लोग हैं। क्या नाम है सर आपका? ताली मत बजाइए भैया, ताली मत बजाइए।
मोहम्मद इस्लाम। मोहम्मद इस्लाम मोहम्मद इस्लाम।
क्या नाम है? अच्छा, इस घटना के संबंध में कुछ जानकारी है आपको?
देखिए, ये घटना के अंदर जानकारी तो हमको नहीं है, मगर जब ये ये जो लड़का जो था, संपत नाम का जो लड़का था, एक आपसी कोई अपना भैयारी का जो कुछ झगड़ा था, उसके लिए वो वहाँ प्रमुख साहब के यहाँ गए हुए थे, वो पंचायत में बैठे हुए थे।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
उनको वहाँ जो बैठे हुए थे तो उनका पिताजी जब पहुँचे तो उनको ये कॉल हुआ किसी का, तो वहाँ से वो चल दिया। वहाँ हम लोग और सारे लोग कहा कि बैठो, बोला नहीं हम आ रहे हैं। बस वहाँ से आने के बाद हम लोग वहीं हैं, पंचायती में हैं, तब तक जो है से ये पता चला कि संपत को गोली मार दिया पाँच मिनट के अंदर में ही। हाँ, वहाँ से आने के बाद।
ग्यारह बजे की यह घटना है, हाँ?
हाँ, ये ग्यारह बजे का है।
अच्छा, एक बात बताइए हमको भैया, आगे से मत जाइए, एक बात बताइए कि मतलब जो है अपराधी को मतलब यहाँ कोई देखा नहीं, किसी ने देखा नहीं, न उनकी गाड़ी को देखा, किसी की नज़र नहीं पड़ी क्या?
नहीं, हम लोग तो यहाँ नहीं थे, हम लोग तो दूर में थे वहाँ पर, तो हम लोग तो नहीं देखे।
अच्छा।
यहाँ से जब वो गाड़ी भागी दक्षिण की ओर, तब कुछ लोग बताया कि गाड़ी इसी होकर के, और तीन लड़का जो उस पर सवार था वो भागते हुए हम लोग देखे।
अच्छा, एक सवाल मेरा है आपसे, एक सवाल, आखिर इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम दिया जाता है, क्यों दिया जाता है?
जी।
बताइएगा आप। हालांकि आपसे सवाल मुझे ये करना नहीं था, ये सवाल मैं प्रशासन से करता, प्रशासन और शासन पर बैठे लोगों से करता, लेकिन आपसे क्यों कर रहा हूँ?
देखिए,
अपराधियों का मनोबल क्यों बढ़ा हुआ है?
जी।
गलती किसकी है, किसकी चूक और किसकी मिस्टेक है, किसकी लापरवाही है?
देखिए, अब जहाँ तक प्रशासन की बात है वो तो उनका काम है कि अगर वो क्या होता है तो उसका काम है, मगर हमारा पंचायत में जो ये घटना हुई है, ये प्रथम घटना है आज तक मेरे समाज में या और मेरे गांव के अंदर में और मेरे पंचायत में ऐसा घटना कभी नहीं हुआ था।
हाँ। नहीं हुआ था।
नहीं, कभी नहीं हुआ था।
बड़ा निंदनीय घटना है दोस्तों। आइए, कौन है ये?
इसके माँ है संपत्ति।
ये संपत जी की मम्मी है और क्या बीत रहा होगा ये हम और आप जो है इसका एहसास तक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यही वो माँ है जिन्होंने उनको जन्म दिया था और नौ महीने जो है अपनी कोख में रखा था और अपने छाती से लगाकर उनको दूध पिलाया था। आज इनका बेटा जो है इनसे जुदा हो गया, वो भी एक दो दिन, चार दिन के, पाँच दिन के लिए या दस साल, बीस साल, पचास साल, एक सौ साल के लिए नहीं, बल्कि हमेशा हमेश के लिए जुदा हो गया। अच्छा मम्मी, आखिरी बात आपसे अपने बेटे से क्या हुई थी ये बताइए।
कल आज बेटा से बात नहीं हुआ था, कल शाम में हुआ था।
बिना बात किए बेटा छोड़ के चला गया।
हाँ, बिना बात किए।
पानी वानी अपने हाथ से पिलाए थे कि नहीं?
नहीं, कुछ नहीं, सवेरे नहा धो के पत्नी हाथ से भी, भी दिया था खाने के लिए।
कुछ नहीं। अच्छा।
मेरा बहू था ना, वो दिया था थोड़ा सा खाया था, बस वही खा के दुकान में था।
अच्छा चाची, किसी से दुश्मनी था क्या आपसी, जो इतना बड़ा सजा आपको मिला आज?
हाँ, दुश्मनी अंजन ठाकुर से था। वो अंजन ठाकुर है ना, उससे हुआ था दुश्मनी, साल दो साल से हो रहा था।
हाँ हाँ। क्या क्या विवाद क्या था?
विवाद की हम दिया दिया से जमीन लिए थे और वो कहता था मेरा जमीन है, हाँ मेरा जमीन का हम दिया से रजिस्ट्री करा लिया था हम।
अच्छा। सिर्फ जमीन की बात है, है ना?
हाँ हाँ।
अच्छा।
वो बाहर से रानीगंज में रहती है, बाहर से बदमाश ला के और धमकी देता था। रात दिन में नहीं लाता था, सात आठ बजे के बाद तब लाता था। दो साल से वही काम करता है।
अच्छा, कोई पकड़ा गया है सुने हैं?
हाँ, इस बार पहले पकड़ा था वही।
अभी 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 आज के घटना में कहाँ का है वो?
हाँ, आज का घटना वही वही अंजन ठाकुर है।
पकड़ा गया है?
हाँ, बोलता है वो एस पी लोग बोला था, प्रमुख लोग बोला था, पकड़ लिया है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
देखिए
अच्छा देखिए, अभी आपको क्या चाहिए? न्याय चाहिए, है ना? जो लोग आपके बेटे को जो है तड़पा करके मारे हैं, उनको कैसी सजा मिलनी चाहिए ये बताइए, है ना?
नहीं नहीं मिलना चाहिए। जैसे मेरा बेटा दुनिया से चले गया वो भी जाना चाहिए।
है ना?
हाँ, कड़ी से कड़ी।
दोस्तों, मैं तो यही कहूंगा, प्रशासन में बैठे लोगों पर, सत्ता और शासन पर, प्रशासन पर बैठे लोगों से यही विनती करूंगा कि अपराधियों को ऐसी कड़ी से कड़ी सजा दीजिए ताकि आने वाले समय में जो है वो इस प्रकार की घटना को करने के लिए कभी भी नहीं सोचे।
जान की बदला जान, जान की बदला जान लो, हमारा यही
क्या बोल रहे हैं?
नानी नानी है, नानी।
कहता है। जान की बदला जान चाहिए, जान लेना चाहिए। किसी का संपत्ति लिए थे, पैसा लेकर के किसी को हड़पे तो नहीं थे। वो कह रही थी, आज चार पाँच दिन से बोल रही है, कह रही है, उसके आदमी आ रही है, उसको मारने के लिए तुमको मरवाएँगे भोगने के लिए नहीं देंगे। वही अंजन ऐसा कहा है।
ऐसा कहा है, ऐसा कहा है, हाँ ऐसा कहा है क्या?
ऐसा कहा है भोगने नहीं देंगे।
हाँ अच्छा हाँ अंजन ठाकुर बोल रहा था। हाँ हाँ
हाँ नहीं भोगने देंगे। आज चार पाँच दिन से ये यहाँ पर यही सब हो रहा है।
हाँ हाँ।
आज से नहीं।
अच्छा, ये पाँच दिन के अंदर वो जो, जो, जो क्या नाम बोले उनका, रंजन ठाकुर इधर दिखा है क्या?
अंजन ठाकुर। हाँ कल शाम में भी आया था।
कल शाम में आया था।
हाँ सब देखा हाँ कल शाम में आया था।
अच्छा, यानी आप लोगों का कहना है कि उन्होंने ही मरवाया है शूटर से, हाँ?
हाँ वही मरवा हाँ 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 बाहर से बदमाश
है ना? उनको सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, हाँ?
हाँ हाँ।
क्या बोले भैया?
वो पहले से भी लेके आता था, रात में आता था, बारह बजे एक बजे रात में आता था, यहाँ आता था, आज से नहीं, दो साल इसका घर है यहाँ पे, पुराना प्रॉपर्टी है यहाँ पे, और ज़मीनी विवाद के लिए ही आता था वो।
यहाँ आता था? यहाँ क्या करने के लिए आता था? अच्छा अच्छा
आज से नहीं, आज मोटा मोटी दो साल तीन साल से लगातार आता है, गाड़ी भर के आता है, बॉर्डर में जाता है, खाता पीता है, फिर रात में बारह बजे एक बजे रात में क्रॉस होता है।
अच्छा, मैं अ- अच्छा अच्छा, मैं यहाँ कई बार, हाँ हाँ,
और आज आज तक दो साल तीन साल हुआ कभी भी दिन में नहीं आता वो, जब भी आता रात में ही आता है, यही सिस्टम है उसका।
अच्छा, रात में ही आता है। अच्छा
और जब भी आता है कोई अकेला कभी नहीं आता, दो चार अनजान आदमी लेके ही आता है, जो कि पहचान नहीं पाता उसको।
तो फांसी सजा मिलना चाहिए।
अच्छा, मैं कभी भी यहाँ आता हूँ तो एक आज जो है होम गार्ड को या बिहार पुलिस के कुछ जो है चौकीदार हवलदार को यहाँ देखता हूँ, क्या उस वक्त नहीं थे क्या?
उस वक्त आता है तो जानते हैं कि लोकल आदमी है, संग साथी है, इसलिए उसको कोई टॉर्चर नहीं करता है,
अच्छा
ये बगल में घर है उसका।
अच्छा, देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं दोस्तों ये बहुत ही बड़ा जो है ये निंदनीय यह घटना है।
यही बात है।
इस तरह की घटनाओं पर जो है लगाम लगाना पड़ेगा और काबू करना पड़ेगा। अपराधी का मन कहीं ना कहीं बढ़ा हुआ है। वो दुकान है और घर घर जो है इनका यह घर है। आइए थोड़ा सा और लोगों से हम बात करने का प्रयास करते हैं। आइए इधर आइए। अच्छा एक बात बताइए, आए दिन जो है ऐसी घटनाओं को अंजाम दिया जाता है, किसकी कमी किसकी है, लापरवाही किसकी है?
ये प्रशासन की लापरवाही है।
हाँ,
प्रशासन की लापरवाही है। प्रशासन जो है इस पर नकेल नहीं कस पा रहा है, जो कि खुलेआम जो है कि अपराधी खुलेआम अपराधी जो है कि चौक चौ, चौराहे पर गोली
क्या लगता है अब पुलिस प्रशासन को भी इसकी अवाम की सहायता की आवश्यकता है क्या जरूरत है?
पुलिस
ये चाहिए, बैसाखी चाहिए।
पुलिस पुलिस प्रशासन तो बैसाखी पे चल रहा है ना, बिना बैसाखी को चल नहीं पा रहा है।
हाँ,
बैसाखी पे नहीं चलते तो इस तरह का घटना नहीं होता। इससे पहले, इससे पूर्व कुर्साकांटा में जो कि दुर्घटना हुआ है, पुलिस खुद वहाँ से भाग चुका था।
फांसी सजा मिलना चाहिए उसको।
नहीं नहीं आज एकर साथ करके तो आज एक इसके साथ किया है हो सकता है किसी से फिर दुश्मनी लगेगा फिर दूसरे साथ वैसा घटना कर देगा वो।
न्याय, हाँ हाँ,
हो सकता है।
अच्छा सजा मिलना चाहिए। कैसी सजा मिलनी चाहिए?
फांसी मिलना चाहिए।
कड़ी सजा फांसी सजा मिलना चाहिए उसको।
फांसी,
हाँ।
हाँ
फांसी, फांसी मिलना चाहिए,
हाँ फांसी सजा।
हाँ बस बस जान के बदला जान जान के बदला जान लेना चाहिए।
है ना?
दिन देखार घर में घुसा कर मारा है।
फांसी
जान के बदला जान।
हाँ?
एक ठो बेटा था हमारा एक ठो बहन बेटा था एक ठो इतना बच्चा है एक ठो बच्चा।
दिन देखार। इतना इतना तो बच्चा है इतना तो उसकी पत्नी कैसे रहेगी? आज उस पर हुआ कल उसका पत्नी पर होगा कल उसका बच्चे पर भी हो सकता है।
हाँ। गाँव वाला भी मार सकता है।
कल उसका बच्चे पर भी हो सकता है छोटा बच्चा है इतना तो नन्हा बच्चा है।
उसका मन बढ़ गया है किसी को हमला कर सकता है।
क्या करेगा वो?
वही कुछ कर देगा तो
दूसरा की भी हमला कर सकता है वो दूसरा के साथ भी कर सकता है वो।
तो क्या करेंगे?
उसका मन बढ़ गया है सर।
हैं? एक लड़का उसका था एक लड़का इसका है।
ए चाची इधर आइए इधर आइए इधर आइए थोड़ा।
कोई नहीं हाँ कहा एकरा पर बोल।
आप हमको पैसा देकर बोला है क्या? हम अपने ना खबर उठाने आए हैं।
हाँ हाँ।
हम लोग देखिए न्यायपालिका हम तो नहीं है। ये देश जो है संविधान से चलता है। हम लोग इस देश के चौथे स्तंभ है खबर को दिखाएँगे प्रशासन न करेगी कार्रवाई हम करेंगे चाची बताइए।
प्रशासन करेंगे
हाँ?
प्रशासन तऽ करतै।
प्रशासन करेंगे। आप खबर नहीं।
खबर दिखाने के लिए अभी रात में आए हैं।
मीडिया वाला के बोले पड़लै प्रशासनो बोले पड़तै।
आप खबरी है खबर
हाँ?
हमर कहना कहै
देखेंगे
है ना?
छै मार के बदला
प्रशासन ये काम करेंगे।
तो ऐसी बात मत किया कीजिए।
मार दह। हम तऽ आदमी बता ने देलियै फला आदमी दुश्मन रहै।
है सुनिए।
अच्छा सजा मिलना चाहिए।
हाँ।
कैसी सजा मिलनी चाहिए?
सजा मिलना कड़ी सजा मिलना चाहिए उसका फांसी।
फांसी मिलना चाही।
देखिए यहाँ के लोगों का माता और बहनों का भी यही कहना है कि सख्त से सख्त जो है सजा दिया जाए ताकि ऐसी हरकत करने का कभी भी ज़िंदगी में सोचे भी नहीं।
मर्डर के बदला मर्डर होना मर्डर के बदला मर्डर होना चाहिए किसी का जान लिया तो उसका भी जान साहस ना करे।
बस मैं भी यही विनती करता हूँ। यहाँ पर बिचौलिया पंथी नहीं होनी चाहिए। इस मामले की गहराई और गिराई से जाँच होनी चाहिए। जो कसूरवार है वो बख्शे नहीं जानी चाहिए। वीडियो को देखने के लिए तमाम दर्शकों का, दोस्तों का, भाइयों का बहुत बहुत आभार, शुक्रिया, शुभकामनाएँ। जय हिंद।